गुड मॉर्निंग, आप सबका इस Mathematics Professional के चैनल पे वेलकम है। तो चलिए स्टार्ट करती हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 5, जो कि है Data handling। आज हमने एक्सरसाइज 5.1 के क्वेश्चंस करने हैं। पिछले लेक्चर में हमने इंट्रो की थी, तो चलिए देख लेते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, कहता the shoppers who come to a departmental store are marked as men M, women W, boy B और गर्ल जी। कहता किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर में शॉपर्स आए हैं, उनमें चार तरह के शॉपर्स आए हैं। मैन है तो एम, डब्ल्यू है तो वुमेन है तो डब्ल्यू, बॉय है तो बी, गर्ल है तो जी। अब इस शॉ-, शॉपर्स की दिन के पहले घंटे में जितने जो आया उसकी लिस्ट दी है। कहता make a frequency distribution table using tally marks, draw a bar graph. पहले हमने इन शॉपर्स का frequency distribution table बनाना है, फिर हमने Bar graph बनाना है। तो सबसे पहले हमारे पास तीन कॉलम्स हैं, शॉपर्स, टेलीमार्क्स, frequency. शॉपर्स में M for man, W for women, B for boy, G for girl. अब कौन कितनी बार आया ये देखते हैं। अब सबसे पहले डब्ल्यू है तीन बार, तो तीन बार हमने डब्ल्यू के आगे लगाए। फिर जी है तो जी के आगे एक बार, बी है तो बी के आगे एक बार। तो इस तरह जैसे जैसे आ रहा है उनके सामने हमने एक एक बार लगा दिया। जब फोर बार लगा दिए तो पांचवा बार हमने उसको कट करना है, मतलब वो एक पूरा पैक बन गया पाँच का। तो सीधा ही क्लियर है कि ये पैक पाँच का है। तो इस तरह हमारे पास डब्ल्यू, एम, बी और जी की frequency आ गई कि जो पहला एम है वो अट्ठाईस बार आया, जो डब्ल्यू वुमेन है वो पंद्रह बार आई है, उसी तरह दूसरा पाँच और बारह बार आया है। तो ये हमारी frequency distribution table बन गया। अब हमने इसी डाटे को लेकर Bar graph बनाना है, देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले हमने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाई। एक्स एक्सिस पे शॉपर्स, वाई एक्सिस पे frequency शो किया। अब वाई एक्सिस पे जो frequency है वो हमने table लिखना है। हमारे पास जो table है उसमें पंद्रह, बारह, तीस, अट्ठाईस ये आ रहे हैं, तो पाँच का table लिखा ज़ीरो, फाइव, टेन, फिफ्टीन। ये ध्यान रखना है कि इनमें डिफरेंस सेम होना चाहिए। तो सबसे पहले एम मैन की frequency कितनी है, हमारे पास अट्ठाईस है, वो तीस से थोड़ी सी नीचे हमने रखी। फिर डब्ल्यू की frequency फिफ्टीन है, फिफ्टीन के आगे।
बी बॉय की Frequency 5 है। तो जो हमने बार्स बनाए हैं एम डब्ल्यू बी जी, उनमें कॉमन डिफरेंस है बराबर, एक तो विड्थ है सबकी और दोनों सब में डिफरेंस जो है वो भी क्या है बराबर। तो ये तीन शर्तें हैं Bar graph बनाने के लिए। पहला, सारे बार्स की जो विड्थ है, चौड़ाई है, बराबर होनी चाहिए। दूसरा, सब में फ़र्क बराबर होना चाहिए। तीसरा, जो हमने Frequency लिखनी है उसमें भी डिफरेंस बराबर होना चाहिए। तो ये था हमारा bar graph representation of frequency distribution table. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता weekly wages of 30 workers in a factory are 830, 835 etcetera. तो 30 वर्करों की किसी फैक्ट्री की वीकली वेजेस बताई गई हैं कि एक वर्कर जो है पहला वो 830 रुपये लेता है, दूसरा 835, तीसरा 890, इस तरह लेता है। कहता है using tally marks make a frequency table with intervals as 800 to 810। कहता अब इंटरवल्स के लेके मतलब ग्रुप वाइज हमने Frequency table बनाना है टैली मार्क्स को लेकर। तो सबसे पहले वेजेस के ग्रुप्स 800 से 810, 810 से 820। अब सबसे बड़ी रकम कौन सी है? 895 है सबसे बड़ी रकम, तो हम 898 है, तो इसका मतलब अब 898 तक तो लेंगे नहीं, 890 से 900 तक सेम फ़र्क, क्योंकि 800 से 810 तक 10 का फ़र्क है, तो 10-10 के ग्रुप बनाएंगे और फ़र्क 890 से 900 तक जाएगा। अब पहली रकम है 830, तो 830 कौन से ग्रुप में आएगी? 830 से 840 में। हर रकम दो बार है, एक बार अपर लिमिट, एक बार लोअर लिमिट में। हमने उस रकम को लोअर लिमिट में गिनना है, मतलब जब रकम लेफ़्ट साइड पे आ जाती है तब उस ग्रुप में गिनना है। तो 830 से 840 में 830 वाली रकम। अब अगली रकम कौन सी है? नेक्स्ट है 835, वो भी 830 और 840 के बीच आता है। नेक्स्ट 890, वो 890 जब लेफ़्ट साइड पे रकम आ जाएगी उस ग्रुप में 890 से 900 के बीच। तो इस तरह हमने टर्न बाय टर्न सारी रकमों के टैली मार्क्स लगाए। तो टोटल क्या बना? 800 से लेकर 810 के बीच कितनी रकमें आई? 3। 810 से 820 के बीच कितने वर्कर्स हैं जिनकी वेजेस 810 से 820 के बीस के बीच में है? 2। तो ये सारे वर्कर्स की टोटल कितने हैं? 30। तो ये है frequency distribution table with intervals. ठीक है जी, तो अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
A histogram for the frequency table made for the data in question 3। कहता है जो अभी क्वेश्चन 3 पिछले क्वेश्चन में हमने frequency table बनाया उसका histogram बनाइए और इन क्वेश्चनों के आंसर दीजिए। तो सबसे पहले हम histogram बनाएंगे। तो हमारे पास जो पिछले क्वेश्चन में Data था वो क्या था वो देख लेते हैं। अब इसके अकॉर्डिंग सबसे पहले एक्स एक्सिस पे हमने वेजेस, वाई एक्सिस पे frequency, फिर हमने एक्स एक्सिस पे 800 से 810, 820, 830, 900 तक सारी काउंटिंग लिख ली। अब ध्यान दीजिए 800 से पहले मैंने एक रेड कलर का मार्क किया। देखिए 800 से 810 सब में 10-10 का फ़र्क है, लेकिन 0 से 800 में तो 800 का फ़र्क हो गया, तो बीच में हम लाइंस लगा देते हैं। इसका मतलब ये है कि फ़र्क बराबर है, बीच में और भी नंबर्स हैं। हमने यहाँ से शुरू कर लिया 800 से सीधा, पर असल में और भी नंबर हैं। अब हमारे पास जो frequency table है उसमें 1 2 3 ये रकमें हैं, तो हमने 1 2 3 4 5 6 9 तक लिख लिया, ठीक है। अब पहली जो 800 से लेकर 810 तक है वो कहाँ तक है, कितने वर्कर्स हैं, 3 है, तो ती-, 3 के आगे हमने बार बना लिया। अब histogram और Bar graph में क्या फ़र्क है? पिछले क्वेश्चन में हमने Bar graph बनाया था, अब histogram. ग्रुप्स वाले frequency table का हमेशा histogram बनता है, मतलब उसके बार्स के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं होता। Bar graph में डिफरेंस होता है दो बार्स के बीच में, histogram में बिल्कुल एडजॉइंट कंबाइंड होते हैं आपस में, ठीक है। तो जैसे जैसे frequency थी हमने वैसे वैसे बार्स वहाँ वहाँ तक बना लिए। तो ये था हमारा histogram पिछले क्वेश्चन वाले frequency table का। अब जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर देखते हैं। पहला क्वेश्चन है which group has the maximum number of workers. कहता किस ग्रुप में सबसे ज़्यादा वर्कर्स हैं, तो सबसे ज़्यादा frequency 9 किस ग्रुप की है, 830 टू 840, तो इसका मतलब ग्रुप हो गया 830 टू 840। दूसरा है how many workers earn 850 rupees and more. कहता कितने वर्कर्स ही पे जो है वो 850 से ज़्यादा है, तो 850 से ज़्यादा मतलब 1 प्लस 3 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 4, तो कितने हो गए 10। अगला क्वेश्चन है, कहता 850 से कम कितने वर्कर्स की पे है, तो कौन सा आएगा, 3 प्लस 2 प्लस 1 प्लस 9 प्लस 5, तो कितने वर्कर्स हो गए 20। तो ये था हमारा आंसर्स। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता number of hours for which students of a particular class watch television during holidays. मतलब एक ग्राफ दिया हुआ आपके सामने histogram, जिसमें हॉलीडेज़ में बच्चे किसी क्लास के कितने घंटे टीवी देखते हैं वो बनाया गया। अब एक्स एक्सिस पे आवर्स बताए गए हैं टीवी के और वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो हमने क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। पहला क्वेश्चन है, कहता for many how many hours did the maximum number of students watch TV. कहता सबसे ज़्यादा बच्चों ने कितने घंटे टीवी देखा। तो सबसे बड़ी रकम ग्राफ में बत्तीस है, तो बत्तीस बच्चों ने कितने घंटे टीवी देखा। नीचे वाली लाइन में एक्स एक्सिस पे देखें तो कौन सा है, चार से पाँच घंटे। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया चार से पाँच घंटे। दूसरा क्वेश्चन है, कहता how many students watch TV for less than four hours. कहता चार घंटे से कम कितने बच्चों ने टीवी देखा। तो चार से कम बाईस प्लस आठ प्लस चार, तो कितने हो गए चौंतीस। तो चौंतीस बच्चों ने चार घंटे से कम टीवी देखा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसका उल्टा है कि पाँच घंटे से ज़्यादा कितने बच्चों ने टीवी देखा। तो पाँच से ज़्यादा कितने हैं, आठ प्लस छः कितने हो गए चौदह। तो चौदह बच्चों ने पाँच घंटे से ज़्यादा टीवी देखा। तो ये थी एक्सरसाइज 5.1। अगर कोई क्वेरी हुई तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। Thank you.